shivpuri जिले के कोलारस थाना क्षेत्र के पूरनखेड़ी टोल प्लाजा के पास कृषि मंडी कर की जांच कर रहे ग्वालियर चंबल संभाग के उड़नदस्ते पर थार सवार कुछ लोगों ने हमला कर दिया। इस दौरान रात करीब आठ बजे जांच कर रहे अधिकारी कर्मचारियों ने भागकर अपनी जान बचाई, लेकिन आज मंडी बोर्ड का एक ASI भागने में कामयाब नहीं हो सका, जिसे हमलावरों ने बेरहमी से पीटा। इस दौरान पास के होटल में छिपकर अधिकारी कर्मचारी ASI को पीटता हुआ देखते रहे। बाद में लुकवासा चौकी पुलिस मौके पर पहुंची। इसके बाद घायल को कोलारस के अस्पताल में भर्ती कराया गया। जानकारी के मुताबिक ग्वालियर चंबल संभाग का उड़नदस्ता मंडी कर की चोरी करने वाले वाहनों की चेकिंग शुक्रवार की रात पूरनखेड़ी टोल प्लाजा के पास कर रहा था। इस दौरान रात shivpuri से गुना की ओर मूंगफली दाना भरकर ले जा रहे एक ट्रक को रोका गया था। बताया गया है कि ट्रक ड्राइवर के पास मंडी कर से जुड़ा हुआ अनुज्ञा पत्र भी नहीं था। इसके चलते ट्रक को कार्रवाई की जद में लिया जा रहा था। तभी कुछ ही देर में एक ब्लैक कलर की थार में सवार कुछ लोग आए। टीम के अन्य सदस्य भागकर होटल में छिप गए। थार सवार लोगों ने आते ही कपड़ों में बांधकर पत्थर फेंकना शुरू कर दिया, जिसे देख उड़नदस्ते की टीम के सदस्य भाग खड़े हुए, लेकिन मंडी बोर्ड के एसआई विकास पुत्र बाबूलाल शर्मा को हमलावरों ने पकड़ लिया और उसके साथ बेरहमी से मारपीट कर दी। बता दें कि टीम के अन्य सदस्य भागकर कार में एक होटल में छिप गए थे। थार कार में सवार होकर आए बदमाश मूंगफली से भरे ट्रक को छुड़ाने के लिए आए थे। बाद में मारपीट के बाद वह ट्रक को अपने साथ लेकर चले गए। सूचना के बाद मौके पर लुकवासा चौकी पुलिस पहुंच गई थी, लेकिन तब तक बदमाश फरार हो गए थे। घायल ASI को कोलारस के स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया था। यहां मंडी के सचिव देवेंद्र सिंह जादौन आदि अधिकारी कर्मचारी पहुंच गए थे। बाद में ASI को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया था। मंडी बोर्ड के ASI विकास शर्मा ने बताया कि उन्हें ग्वालियर डीएसए चेकिंग के लिए भेजा गया था। चेकिंग के दौरान एक मूंगफली से भरा ट्रक रोका गया था। इस दौरान ट्रांसपोर्टर दीपू तोमर ट्रक को छुड़वाने आया हुआ था, जिसके द्वारा मारपीट की गई। मामले में लुकवासा चौकी प्रभारी शिखा तिवारी का कहना है कि जिसे थार कार में सवार होकर बदमाश आए थे, वह किसी दीपक तोमर नाम के रजिस्टर्ड की थी। मंडी बोर्ड के एसआई विकास शर्मा ने भी मारपीट करने वाले में दीपक तोमर का नाम बताया है। पुलिस ने दीपक उर्फ दीपू तोमर के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू।